मास अवेकनिंग इन दा मन्थ आफ नॉवेंबर ये ताइमलेस वीडियो अगर आप तत पहुँच रहा है तो ये मान कर चलें कि आप और आपके परसन के अवेकनिंग पीक पर है आने वाले नॉवेंबर मन्थ में बहुत ट्विंट फ्लेम अवेकन्ड होंगे नॉवेंबर का महीना सोल अवेकनिंग ट्रास्फरमेशन एंड रियूनियन लेकर आता है इस बार भी नॉवेंबर का महीना मास अवेकनिंग लेकर आएगा आगे वीडियो में जानेंगे कि आप कैसे इस अवेकनिंग को एक्सपिरियंस करेंगे हाँ आप में से कुछ Twin Flames already awakened है और आपका reunion होने वाला है पर यहाँ awakening सिर्फ Divine Feminine की ही नहीं बलकि Divine Masculines की भी होती है Yes, your DFs are doing very good for your Twin Flame awakening क्योंकि collective में ज्यादतर Divine Feminine inner work and healing कर रहे है इसी का result है कि आपके DM की awakening स्टार्ट हो चुकी है और reunion से आप कुछी दूरी पर है वहीं बहुत से Twin Flames इस November में awakened होंगे जो नए नए इस journey में इंटर करने जा रहे है यह major shift आप सब के life में transformation लेकर आएगा जब आप अपने और Twin Flame के बीच unconditional love की energy में आ जाते हैं जब आप separation के illusion से बाहर आ जाते हैं तब ही ये changing आप manifest कर पाते हैं जब आपको outside world से ज्यादा फरक नहीं पड़ता यहां क्या हो रहा है लोग क्या कह रहे हैं etc. जब आप खुद से आप अपने आप पर सिर्फ खुद पर ध्यान देना शुरू करते हैं और खुद पर ही ज्यादा ध्यान देते हैं डाक नाइट अप दे सोल को आपने experience किया तब जाकर आप higher consciousness में आपाए यही है आपका true nature ऐसे में क्या कुछ फील करेंगे आप? आपने से कुछ को हो सकता है situation से भागने का मन करें some will go crazy, some will cry, some will angry वहीं आपने से कुछ peacefully इस face को, इस awakening face को embrace and accept करेंगे क्योंकि होता क्या है जैसे हम नीच से जाकते हैं हम सभी रात को सोते हैं और सुबह जाकते हैं पर हम में से कुछ अपने आप जाग जाते हैं जिनने किसी type की कोई alarm की जरुत नहीं होती वहीं कुछ alarm से जगते हैं और बहुत आराम से बेट से उड़ भी जाते हैं और अपने अपने काम में लग जाते हैं पर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो alarm बजने के बाद भी उठना नहीं चातें जगना नहीं चातें और अगर जगना पड़े तो पूरे दिन परिशान रहते हैं बेचान रहते हैं सुस्ती में रहते हैं कि थोड़ी देर और सो लेते तो कितना अच्छा होता थीक वैसा ही है spiritual awakening process यहां कुछ soul easily awakened हो जाती है या awakening process को easily accept कर लेती है पर कुछ souls ऐसी भी है जिने awakening से डर लगता है वो इसी illusion से इस maya से माया में फसी रहना जाते हैं इसके साथ अगर आप भी इस मास अवेकनिंग में आपका भी नाम शामिल है तो आपको डबल वन डबल वन बहुत ज़्यादा दिख सकता है 4143322255 बहुत ज़्यादा दिख सकते हैं आपको और भी आप इससे भी ये शूर हो जाएए कि आपकी अवेकनिंग या अगर आप अवेकन है तो आपके पिंट फ्लेम की अवेकनिंग शुरू हो रही है या फिर आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं आपके आसपास बर्ड्स या बटरफ्लाइज वैसे बर्ड्स जो आस तक आपके आसपास नहीं दिखे तो आप जैसे ही बाहर या टेरस या बैलकन आपको दिख सकते हैं तो ये थे मास अवेकनिंग जो शुरू होगा नौवेंबर से आने वाले मंद से क्या आप भी इसमें शामिल हैं और अगर आप अवेकनिंग प्रॉसेस में अगर आप हैं तो 100% अगर आप तक ये वीडियो पहुचा है तो आपके ट्विन फ्लेम की अ शुरू हो रही है नौवेंबर मंद से तो बी इन हाई वाइब्रिशनल स्टेट ओनली और फर्दर कोई भी गाइडिन्स या आप जिस परसन से डील कर रहे हैं क्या वो वाकी ट्विन फ्लेम हैं बिकज़ देर इस थिन लाइन गाप बिट्विन अकामिक और ट्विन फ्लेम अगर कन्फरमेशन कराना है या फिर इन हावक रिलेटेड गाइडिन्स चाहिए या कोई भी लाइफ सिचुईशन ऐसी हो जो आप शेयर करना चाहते हैं गाइडिन्स के लिए मेरे नंबर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा पर ध्यान रख की चैनलिंग की अगर आज की एनरजी की कलेक्टिव में बात करू एनरजी बेहत खुबसुरत बहुत अच्छी रिसीब मैंने की है और नॉवेंबर मा सब एक नहीं लेके आ रहा है तो थैंक यू बेरी मच फॉर लिस्निंग तो में बहुत बहुत कुश रहिए मच ब्लेसि के साथ ये वीडियो यहीं पर एन करना चाहती हूं मैं ओम नमस्षिवाए